Hello friends, welcome back to our new blog के साथ आज आई हूँ। तो आप सभी लोग कैसे होंगे? I hope बहुत ही बहुत ही अच्छे होंगे और मैं भी बहुत ही अच्छी हूँ। तो आज है Durgapuja की महासप्तमी। तो ये देखो आतप चाल कल रात में भिगोने के लिए रख दिए थे, तो अभी देखो धूप में दे रही हूँ सूखने के लिए ताकि पानी अच्छी तरह झर जाएगी। उसके बाद ये इसका पाउडर बनाऊंगी। तो आज मैं क्या क्या रेसिपी बनाने वाली हूँ तो ज़रूर आप लोग को दिखाऊंगी, तो आप लोग देखते रहो पूरा वीडियो को एंड तक। तो देखो अभी धूप में दे दिए है चावल को, तो पानी झर रही थी और अभी देखो ये सूख गया है, ज़्यादा भी नहीं सूखना चाहिए, तो इतना ही। तो देखो ये देखो मैंने पाउडर भी बना लिए हैं और ये अभी चालनी से चाल रही हूँ, तो बहुत ज़्यादा हो गई है। तो जितना भी सारे ये चावल का आटा है तो मैं सब चालनी से चाल रही हूँ अच्छी तरह। तो सब चालने के बाद फिर धूप में रख देती हूँ सूखने के लिए, क्योंकि थोड़ा भीगा भीगा है इसलिए थोड़ा सूख जाएगी, इसी वजह से धूप में दे रही हूँ। ये जो आतप चाल की पाउडर बनाए हैं देखो धूप में दे दिए हैं। तो चलो अभी आप लोग को बाहर साइड दिखाती हूँ। तो यहीं पर बहुत ही छोटे छोटे घास पौधे से जंगल हो गई थी, तो मैंने सफाई किए हैं। और इधर देखो गोबर से बहुत अच्छा आ, मैंने लिपाई भी कर दिया है सुबह सुबह। तो चलो आप लोग को घर का दिखा देती हूँ दादी अभी क्या कर रही है घर में। तो देखो दादी अभी बैठी है। तो अभी हो गई है शाम की पाँच बज रही है। तो देखो अभी ये देखो सिंदूर थोड़ा सा लिए है और सरसों का ऑयल से मिला रही हूँ अच्छी तरह। तो आज हम लोग जितने भी घर का द्वार है तो टीका लगाता है, तो वही मैं लगा रही हूँ। देखो चेयर में मैं चढ़ रही हूँ, फिर टीका लगा रही हूँ पूरा द्वार द्वार जितने भी द्वार है देख सकते हो। तो और भी उधर द्वार है तो सब ऐसे करके लगा देती हूँ। तो ये देखो सब द्वार में मैंने लगा दिए हैं। तो ये देखो मैं अभी आई हूँ, दो मिष्टी आलू ले लिया है जो बोलते हैं ranga aloo. तो आज थोड़ा थोड़ा रात हो गई है, ज़्यादा भी नहीं, आठ बज गई है, क्योंकि मैं बाज़ार गई थी। सो बाज़ार से सब सब्जी मैंने लेकर आई है, उसके बाद ही बनाने के लिए बैठी हूँ। तो आज तो बहुत ही स्पेशल रेसिपी बनाने वाली हूँ। तो देखो ये दो जो ranga aloo लिए हैं तो देखो ये ग्रेटर से अभी ग्रेट कर रही हूँ। पहले ग्रेट कर लेते हैं, दो ही मिर्ची आलू लिए हैं तो देख सकते हो। तो अभी बहुत अच्छे ग्रेट कर लिया। तो ये सब लिए है, घी लिए है, काजू है, शुगर और मिल्क और तेज़पत्ता और इलायची, ये सभी लिए हैं। तो ये देखो मिल्क को पहले गरम कर लेते हैं हल्का सा। और देखो मैं मिल्क गरम कर रही थी और अब क्या बताऊँ आप लोग को, इधर तो लाइट है तो लाइट का नीचे गैस है ना, तो बहुत ही कीड़ा वगैरह सब गिर रहा है ये मिल्क में, ऑयल में, इसी वजह से इस तरफ मैं कर रही हूँ। तो मैं ये पहले इस तरफ ही था ये गैस, फिर मैं इस तरफ लेकर आई है क्योंकि इधर जब बारिश हो रही थी ना तो बहुत ही बारिश गिरता था, इसी वजह से इधर मैं लेकर आई थी। और मैं इधर जब लेकर आई है तो इतना लाइट का आलू क्या बताऊँ, तो बहुत ही कीड़ा सब गिर रहा है खाने में, इस वजह से मैं फिर उस साइड में लेकर गई है। तो फिर देखो मिल्क को चढ़ा दिए है गर्म होने के लिए और इधर ऑयल चढ़ा दिए हैं, तो पीठा बनाऊंगी इसी वजह से। तो देखो इसमें घी दिए हैं, अभी तेज़पत्ता दिए एक, और ये काजू मैं पहले ही फ्राई कर रही हूँ, तो थोड़ा हल्का हल्का फ्राई करना है, ज़्यादा भी नहीं। तो देखो बहुत अच्छी तरह फ्राई हो चुकी है। इसमें देखो दे रही हूँ जो इलायची का मैंने थोड़ा सा पाउडर बनाए थे, और ये दिए हैं जो ranga aloo मैं ग्रेटर करके रख दिए थे। तो आज मैं बनाने वाली हूँ ranga aloo की kheer recipe. तो देखो अभी फ्राई करते रहूँगी ऐसे ही जब तक थोड़ा लाल लाल ना हो जाए। तो ये देख सकते हो अभी बहुत अच्छे लाल हो गई है। ये मिल्क जो पहले मैं गरम कर दिए थे वही मिल्क दिए हैं अभी। तो ऐसे थोड़ा सा चलाते रहूँगी। तो देखो तो ऐसे मैं चलाते रहूँगी कुछ देर के लिए। और उस साइड देखो मैं पीठा बना रही हूँ, ये देखो गुड़ पीठा बोलते हैं, गुड़ का पीठा, tel pitha भी बोलते हैं। तो दो साइड में बनाने वाले हो एक साथ में, तो फटाफट बना लेते हैं और भी बनाना है तो आप लोग देखते रहो। ये देखो ये सिंपली बना रही हूँ tel pitha. तो दो साइड में कर रही हूँ इस वजह से क्योंकि जल्दी हो जाएगी। थोड़ा आप लोगों को बता रही थी थोड़ा रात भी हो गई, अभी तो साढ़े नौ भी बज रहे हैं। तो इधर देखो ऐसे ही एक बार करके चलाते रहना है, नहीं तो नीचे लग जाएगी इसी वजह से। ये देखो अभी बहुत अच्छी तरह उबाल आ रहे हैं, अभी देख सकते हो। अभी देखो चीनी डाल दी इसमें और थोड़ा सा नमक, क्योंकि ये जो मीठा है थोड़ा बैलेंस करने के लिए तो थोड़ा सा नमक दिए हल्का सा, ज़्यादा भी नहीं। तो अभी ढक के रख देते हैं कुछ देर के लिए।
तो अभी देखती हूँ, ये देखो कितना अच्छा उबाल आ गया है। अभी ये ranga aloo का जो मैं kheer बनाने वाली हूँ तो ये पूरा हो चुकी है। तो देख सकते हो कितना यम्मी लग रहा है देखने में। तो पहली बार बनाए हैं ये जो ranga aloo का kheer, नहीं, नहीं तो ऐसे ही चावल का ही kheer बनाए हैं। तो ये तो हो गई है। अभी देखो आटा मैंने गूंद के रख दिए थे, जब मैं बाज़ार गई थी उसका पहले गूंद के रख दिए थे। तो मैं पूरी बनाऊंगी। तो पीठा भी बनाना हो गई है। और ये जो payesh kheer बनाए हैं जो ranga aloo का, वो भी हो गया है। अभी पूरी बनाऊंगी, फिर हो जाएगी आज का जो रेसिपी मैं बनाने वाली हूँ। तो चलो जल्दी जल्दी ये बेल के बना लेते हैं पूरी। तो ये देखो आज तो बहुत कुछ रेसिपी बनाए हैं। और इधर देखो थोड़ा मिल्क बच गया है तो मैं गरम कर रही हूँ कि ऐसे गरम करके रख दूँगी ताकि ख़राब ना हो जाएगी, नहीं तो ऐसे तो फ्रीज तो नहीं है, ऐसे में रख दूँगी ख़राब हो जाएगी। इतना दाम से मैंने लेकर आए हैं ये मिल्क, तो इसी वजह से थोड़ा गरम कर रही हूँ। तो ये देखो पीठा भी बन चुका है, kheer तो बन चुका है, आप लोग को बता रही थी पहले और भी बता रही हूँ। और ये पूरी तो बन गई है। तो ये देखो अभी हम लोग डिनर करेंगे। ये देखो पूरी और kheer और पीठा, तेल की पीठा। तो आज का रेसिपी तो बहुत ही यम्मी है। तो durgapuja के लिए यही स्पेशल है आज महासप्तमी की। तो देख सकते हो अभी हम लोग डिनर कर लेते हैं। तो बहुत ही अच्छा लग रहा था आज का ये जो रेसिपी बनाए हैं, जो ranga aloo का kheer बनाए हैं, बहुत ही tasty लग रहा था। आप लोग भी ऐसे करके बना सकते हैं, बहुत ही अच्छे लगे। तो फ्रेंड्स आज का वीडियो यही एंड करते हैं। तो आज के वीडियो आप लोग कैसी लगी है, अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट और वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप लोग बहुत बहुत खुश रहे and take care and bye bye.